अस्सलाम everyone, welcome back to my channel. उम्मीद है कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आजकल मैं जितनी भी वीडियोस लेकर आ रही हूँ वो सारी summer के ऊपर है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि चाहे कराची हो, लाहौर हो, इस्लामाबाद हो, या हर जगह पे ही heatstroke का बहुत ज़्यादा इशू चल रहा है। और आजकल तो बहुत ज़्यादा बताया हुआ है कि मई के एंड के डेज़ में जो है वो heatstroke का बताया है। तो उस सूरत में जो है वो cats जो हैं वो हमारी बहुत ज़्यादा परेशान है। इंसान इतने परेशान तो cats तो और ज़्यादा परेशान हैं। गर्मियों में cats का जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से उन्हें heatstroke होने का ख़तरा बहुत ज़्यादा होता है। Heatstroke से आप अपनी cat को किस तरीके से बचा सकते हैं, कि क्या कॉजेज़ होते हैं, क्या symptoms होते हैं, क्या इसका home treatment है, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर न्यू है तो, और बेल आइकन लाजमी प्रेस करा करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोग को सबसे पहले मिले। और वीडियो को लाइक ज़रूर करा करें। मेरी आप लोगों से शिकायत है कि मैं आप लोगों के लिए कंटिन्यूसली वीडियोस लेकर आती हूँ, बहुत यूज़फुल वीडियोस आ रही होती हैं आप लोगों के लिए, बट आप लोग अप्रिशिएट नहीं करते, आप लोग लाइक नहीं करते, तो लाइक लाजमी किया करें। किस तरीके से आप इसका बर वक्त इलाज कर सकते हैं और कौन कौन सी एहतियात हैं ऐसी जो आप लोगों को करनी चाहिए अपनी cat को लेकर। अगर तो आपकी cat को heatstroke हो गया है घर पर, तो आप उसका ट्रीटमेंट घर पे ही किस तरीके से कर सकते हैं, की वीडियो में मैं ये सारी बातें आप लोग के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो चले चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो बात करते हैं इसके कॉजेज़ के। तो heatstroke का सबसे बड़ी वजह होती है दर्जा हरारत के बढ़ जाने की, यानी कि हाई टेम्परेचर। जिस जगह पे आप अपनी cat को रखते हैं अगर वहाँ का दर्जा हरारत 40 डिग्री से ज़्यादा का है, फिर वो heatstroke का बाइस बन सकता है। जिस जगह पे आप अपनी cat को रखते हैं या जिस जगह पे भी वो उठती बैठती हैं, अगर वहाँ पे हब्स बहुत ज़्यादा है तब भी आपकी cat को heatstroke हो सकता है। इसके अलावा जहाँ पे आपकी cat रहती है अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंट में घुटन है या फिर हवा वगैरह जो है वो सही से पास नहीं होती है, वेंटिलेशन सही नहीं है, तो भी आपकी cat को heatstroke हो सकता है। आपकी cat को अगर पहले भी heatstroke हो सकता है या आपकी cat बीमार है, जैसे कि फीवर हुआ हुआ है या फ्लू हुआ हुआ है या डायरिया वगैरह हुआ हुआ है, तब भी उसको heatstroke होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। कि आप लोगों को पता है कि दोपहर के टाइम जो है वो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कि दिन में 11 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है और बहुत ज़्यादा सफोकेशन हो रही होती है। तो उसमें अगर आपकी cat या किटन जो है वो बहुत ज़्यादा खेल रही है या भाग दौड़ रही है, तो उस सूरत में भी उनको heatstroke हो सकता है, कि उससे भी फिर बॉडी टेम्परेचर अक्सर बढ़ जाता है। अब हम बात करते हैं symptoms की। आपकी cat या किटन को heatstroke हो गया है तो उसके क्या अलामात हैं, अब मैं आप लोगों को वो बताने लगी हूँ। अगर आपकी cat जो है वो cat panting कर रही है, यानी कि ज़बान निकाल कर मुंह खोल कर बहुत लंबी लंबी सांसें ले रही है, यानी कि ज़बान निकाल कर हाँफना शुरू हो जाती है। फिर आपकी cat को या किटन को बहुत ज़्यादा बेचैनी या घबराहट हो रही है, उसके जो गम्स होते हैं और ज़बान जो होती है वो बिल्कुल रेड हो जाती है और वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाती है। इसके अलावा इनका जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो 104 से लेकर 106 तक बढ़ सकता है। और इसके अलावा cats जो होती हैं वो चलते फिरते हुए या भागते दौड़ते हुए अपना बैलेंस जो है वो बरकरार नहीं रख पाती और वो गिर जाती हैं। और यहाँ तक कि heatstroke अगर बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर ले तो आपकी cat को दौरे पड़ना स्टार्ट भी हो जाते हैं। अगर cat को heatstroke हो जाए तो 10 से 15 मिनट के अंदर उसका बॉडी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जो बॉडी टेम्परेचर होता है 102 से लेकर 104 टू 6 तक जा सकता है उसका हाई टेम्परेचर होने के बाद। इस सूरत में आप अपनी cat का घर में ही किस तरीके से इलाज कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपने अपनी cat को उस जगह से उठाकर किसी ऐसी जगह पर मुंतकिल करना है जहां पर गर्मी की शिद्दत कम से कम हो। अगर आपके कमरे के अंदर जो है वो धूप वगैरह आती है या सूरज की रोशनी पड़ती है तो अपने कमरे के जो दरवाज़े और खिड़कियां हैं वो पर्दे की मदद से बिल्कुल बंद कर दें। अगर आपके पास फ़ैन है तो आप फ़ैन चला दें या रूम कूलर वगैरह है तो रूम कूलर चला दें। इस सूरत में आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि डायरेक्ट आपने अपनी cat को एसी में नहीं रखना है। आप चाहें तो उसके लिए मिट्टी के घड़े रख सकते हैं। मैंने अपनी पहली वीडियो में भी ये चीज़ बताई है। मिट्टी के घड़े आप रख सकते हैं उसके लिए पानी भर के, तो उससे वो कन, मतलब उसके साथ लग कर वो बैठ जाएगी। अगर आपकी cat को heatstroke हुआ है और आप उसको डायरेक्ट एसी में रखेंगे तो उस सूरत में वो पैरालाइज भी हो सकती है। अपनी cat को साफ़ पानी और ठंडा पानी मुहैया करें। अगर वो पानी नहीं पी रही है तो आप उसकी पानी की इंटेक को सेरेलैक से भी कवर कर सकते हैं। कोशिश करें कि जो वो पानी पी रही है उसके अंदर आप उसको ORS मिलाकर दे सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आप अपनी cat का बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल करना चाहते हैं तो आप वेट टॉवल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप ठंडे पानी से उसको नहला भी सकते हैं। साथ साथ आप ये भी कर सकते हैं कि आप 3-4 बोतल ले सकते हैं नॉर्मल साइज़ के, आप उसको फ्रीज़र में रख सकते हैं और उसके ऊपर टावल या कपड़ा वगैरह लपेट के अपनी cat के पास रख सकते हैं, जिससे वो उनके पास बैठेंगी या उसके ऊपर बैठेंगी तो उससे उनका बॉडी टेम्परेचर जो है वो काफ़ी नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन ये सारी चीज़ें करने के बाद भी अगर आपकी cat का बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल नहीं हो रहा है तो आपने फौरी तौर पर उसको वेट को दिखाना है। इसके साथ साथ मैं आपको कुछ प्रिकॉशंस बता रही हूँ जो कि आपने आपकी cat को heatstroke से बचाने में आप लोग को बहुत मदद करेंगे। कोशिश करिए दिन के टाइम 11 बजे से शाम 4 बजे तक अपनी cat को बिल्कुल भी बाहर ना निकलने दें, उनको घर के अंदर ही रखें या कमरे के अंदर ही रखें।
जो कमरा जिसका टेम्परेचर थोड़ा सा मतलब आपका जो इन्वायरमेंट है ना वो ठंडा हो जिस कमरे का, उस जगह पर रखें। अपनी कैट को ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे वेंटिलेशन का सही इंतज़ाम हो, हवा अच्छी आती हो, सूरज सूरज की रोशनी डायरेक्ट ना पड़े आपकी कैट के ऊपर। के साथ साथ अपनी कैट को साफ़ और ताज़ा पानी दें और साथ ही साथ उसको होममेड फ़ूड बना कर दें और उसके फ़ूड को फ्रिज में रख लें थोड़ी देर के लिए, उसे ठंडा करके दे दें, उससे भी आपकी कैट का जो टेम्परेचर होगा वो काफ़ी नॉर्मल रहेगा। साथ साथ आप इस चीज़ का भी ख्याल रखें कि दिन के टाइम कोशिश करें कि आपकी कैट जो है वो सोए, ज़्यादा से ज़्यादा आराम करे, वो खेले कूदे ना, क्योंकि उससे भी उसका बॉडी टेम्परेचर बढ़ सकता है और उसको Heatstroke हो सकता है। साथ साथ जब आपकी कैट के बॉडी का टेम्परेचर बढ़ने लगे या गर्मी में शिद्दत इख्तियार होना स्टार्ट हो तो अपनी कैट को मॉनिटर करती रहें, कहीं आपकी कैट सुस्त तो नहीं हो रही या उसकी तबीयत वगैरह ख़राब तो नहीं हो रही। तो इन सारी चीज़ों का अगर आप ख्याल रखेंगे तो आपकी कैट को कभी भी इन सारी चीज़ों का सामना नहीं करना पड़ेगा।